नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आप सारे लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, एक नोटिस आजकल सर्कुलेट हो रहा है मीडिया में, और ये नोटिस है डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल ट्रिब्यूनल का है, और उसमें कहा गया है कि due to irrelevant argument made by the learned counsel, learned presiding officer felt unwell, the remaining matters listed today before learned presiding officer stands adjourned. इस नोटिस में यह कहा जा रहा है कि वकील साहब ने कुछ ऐसा आर्गुमेंट कर दिया जिससे JUDGE साहब अनवेल हो गए, परेशान हो गए होंगे, तबीयत खराब हो गई होगी, और इस वजह से उस कोर्ट में जितने भी मामलात थे उसको एडजर्न कर दिया गया, दूसरे दिन के लिए टाल दिया गया, ऐसा कहा गया है। अब आपके दिमाग में यह जरूर उठ रहा होगा कि आखिर ऐसा क्या आर्गुमेंट कर दिए होंगे वकील साहब कि JUDGE साहब अनवेल हो गए। मैं आपको रियलिटी बताऊं, कई बार ये चीजें हो जाती है, कई बार ये चीजें होती है क्योंकि आप जिस प्रोफेशन में हैं वो प्रोफेशन में ARGUMENTS होते हैं, काउंटर ARGUMENTS होते हैं। We all are human beings. कब कहां पे क्या हो जाए कहना मुश्किल है। कौन सा आर्गुमेंट किसी वकील को अच्छा ना लगे, किसी JUDGE साहब को अच्छा ना लगे, उनको समझ में नहीं आए, या फिर वो जो बोल रहे हैं वो मुझे समझ में नहीं आए, सामने वाले वकील को समझ में नहीं आए, कौन जानता है। इसमें बहुत तीखी टिप्पणी होती है, तीखा बहस होता है, लेकिन ये बहस ही होना चाहिए, इसको हम दिल पे नहीं लेते। कोर्ट में जब जाते हैं तो सामने वाले वकील साहब बहुत अनाप शनाप की चीजें बोलते हैं, बट बाहर जैसे ही आते हैं वो खत्म, दिल पे नहीं लेते कभी। ठीक इसी प्रकार से JUDGE और वकील के बीच में कई बार बहुत जबरदस्त नोक झोंक होता है, और वो इसलिए क्योंकि हमें अपने क्लाइंट के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है। सामने वाला जो वकील है, दूसरा वाला पार्टी का, उसके अपने क्लाइंट के इंटरेस्ट को सर्व करना है। JUDGE साहब का काम है कि जो सही है उसको पकड़ना कि भाई ये वाला चीज सही है। कई बार JUDGE कोई क्वेश्चन पूछा, हमने कहा कि will not will come to it later, बाद में आएंगे, पहले जो मैं बोल रहा हूं उसको सुनिए। गुस्सा हो गए JUDGE, how can you say that, मैं जो पूछ रहा हूं पहले वो बताओ। वकील बोला नहीं नॉट, मैं तो बाद में बताऊंगा, पहले जो मैं बोल रहा हूं वो सुनो। ये चीजें हो जाती है। मैं कुछ एग्जांपल बताता हूं। मेरा एक मैटर था प्रॉपर्टी डिस्प्यूट का, उसमें जो सामने वकील थे काफी सीनियर advocate थे, सीनियर advocate एज वाइज कम से कम उनकी उम्र सत्तर साल के आसपास हो रही होगी। तो आर्गुमेंट जब हो रहा था तो एकाएक उनका बीपी हाई हो गया, बहुत जोर जोर से बोलना शुरू कर दिया। फिर JUDGE साहब ने कहा कि वकील साहब चुप हो जाओ, आराम से बैठ जाओ, पहले आप पानी मंगाया, पानी दो ला करके इनको बैठने दो आराम से। चीजें हो जाती है कई बार। और बाद में जब बाहर निकले, उन्होंने ही आकर के, you are very junior to me, थोड़ा और अच्छे तरीके से मुझे करना चाहिए था, बट ब्लड प्रेशर का मेरा बीमारी है तो चीजें हो जाती है। बोले doesn't matter sir, no problem at all, हो जाता है, कोई बात नहीं, इट्स ओके। तो ये चीज जब आप इस प्रोफेशन में होंगे तो आपको सीखना पड़ेगा। अभी कुछ दिनों पहले की बात है, एक मीडिएशन, मीडिएशन में एक मैटर था मेरा, और उस मीडिएशन में जो दूसरा पार्टी था, हमारा ये था कि भाई आप इस पार्टिकुलर लोन को, अमाउंट को, सेटलमेंट को थोड़ा कम कर लें और मैनेज कर लें। जैसे ही गया मीडिएशन सेंटर में, पहला ही स्टेटमेंट बोला दूसरा वाला पार्टी कि नहीं होगा। मुझे बहुत तेज गुस्सा आया, भैया दो मिनट बात तो कर लो, अरे पता तो करो मैटर क्या है, मेरा क्या रिक्वायरमेंट है, मेरी क्या मजबूरी है, उसको तो समझो। लेकिन नहीं, एकदम एक ही बात पे अड़ गया कि नहीं, नहीं करना। एकाएक हो गया गुस्सा, और उसमें फिर बहुत तरीके से चीजें बदल गई। सामने जो मैडम मीडिएटर बैठी थी वो बोले वकील साहब चुप हो जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। लेकिन फिर उस समय का, बट जब मीडिएशन खत्म हुआ तो ऑब्वियस सी बात है फिर से वही हाथ मिला के गले लग के सॉरी बोल देते हैं, कोई बात नहीं, होता है। क्योंकि यदि हम इस तरीके से इस चीज को घर ले जाएंगे तो हर दिन कम से कम पांच दस दुश्मन बना लेंगे। तो हमारा प्रोफेशन इस तरीके का है कि हमें हीटेड आर्गुमेंट करने होते हैं। तो ऐसा ही कुछ हुआ होगा इस पार्टिकुलर ट्रिब्यूनल में, जहां पे कोई ऐसा आर्गुमेंट किया गया होगा, JUDGE साहब को वो सही नहीं लगा, उन्होंने कुछ क्वेश्चन रेज किया होगा, काउंटर ARGUMENTS हो गए होंगे। कई लोग इसे अलग तरीके से लेते हैं, उनको लगता है यदि कोई वकील आर्ग्यू कर रहा है JUDGE से तो उसका डिसरिस्पेक्ट कर रहा। नहीं, ऐसी बात नहीं है। हम लोग बहुत अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट करते हैं कोर्ट का, क्योंकि कोर्ट पे हमारा आस्था होता है। इसका मतलब डिसरिस्पेक्ट नहीं होता है, इसका यह मतलब है कि जो LAW है उसको अप्रिसिएट किया जाए। इस कंट्री में रूल ऑफ LAW है, रूल ऑफ JUDGE नहीं है। यदि JUDGE साहब भी गलत कर रहे हैं तो उनको कहा जाएगा कि JUDGE साहब ऐसे नहीं, LAW यह है, आपको ऐसे चलना पड़ेगा। उनको रास्ता दिखाएंगे कि ऐसे चलिए। कई बार होता है, कई बार हम भी गलत करते हैं। आज ही मैटर में जब साहब ने पूछ दिया एक क्वेश्चन, मुझे नहीं पता था, मैंने कहा कि मुझे कुछ दिन का समय दिया जाए, मैं इस पे क्लैरिफाई करूंगा इस कोर्ट को। JUDGE साहब हंसने लगे और टाइम ग्रांट कर दिया। कोई जरूरी नहीं है कि आपको हर चीज हर समय आए, नहीं, जहां पे नहीं है वहां पे कैसे डाउन होना है, जहां पे दूसरा पार्टी यदि आपके ऊपर हावी हो रहा है तो किस तरीके से आपको मोल्ड करना है। कोर्ट क्राफ्ट है भाई, समय लगता है। कहां पे JUDGE साहब बिल्कुल एकदम गुस्से हो गए तो आपको शांत रहना है, कहां पे आपको थोड़ा जोर से बोलना है, कहां पे हल्का बोलना है, कहां पे स्ट्रेस करना है, क्या चीज छुपाना है, क्या चीज बताना है, <laughs> ये सारी चीज कोर्ट क्राफ्ट है, इसको सीखने में समय लगता है। हमारे जो व्यूअर्स हैं, जो LAW स्टूडेंट हैं, जो कल को लिटिगेशन में आना चाहते हैं। मुझे आशा है कि हमारे इस वीडियो से, हमारे इस प्रयास से उनको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा हो रहा होगा। हमारे वैसे व्यूअर जो लॉ एस्पिरेंट हैं और D U L L B entrance examination की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और उनको लगता है कि उनका कॉन्फिडेंस अभी नहीं बना है, हमारा कोर्स है, आप जा करके उस कोर्स को देखिए और उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको the legal Indian application को डाउनलोड करना पड़ेगा और वहाँ पे जा करके आप कोर्सेज को देख सकते हैं। वहाँ से आप अपने प्रिपरेशन को बूस्टअप कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपको ज़रूर कुछ नई जानकारी मिली होगी। यदि ऐसा है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरीके का ऑथेंटिक लीगल जानकारी आपके डोर स्टेप तक मैं पहुंचाता रहूं। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।